अस्सलाम स्टूडेंट्स, लेक्चर 34 स्टार्ट करने जा रहे हैं बेटा आज हम। अगेन फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स पे हमारी कल डिस्कशन चल रही थी लास्ट लेक्चर के अंदर और उसी से ही आगे हम फॉरवर्ड कर रहे हैं मूव। अब फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स में हमने चंद एक चीज़ें पढ़ी कि भाई किस तरह के फैक्टर्स की वजह से हम कहते हैं कि फ्रॉड के चांसेस बढ़ जाते हैं। हमने कहा पहले नंबर पर तो किसी पर कोई इंसेंटिव है, कोई प्रेशर अटैच है, इस वजह से हम कहते हैं कि फ्रॉड के चांसेस बढ़ गए। उसमें सबसे बड़ी एग्जांपल हमारे पास थी कि मैनेजमेंट को बोनसेस दिए जाने हैं। बोनस उसी सूरत में मिलेगा जब टारगेट अचीव होगा। अब ये उसी तरह का टारगेट है जैसा कि सेल्स के अंदर होता है। अब यहाँ पर हमने कहा कि जी इनके ऊपर एक इंसेंटिव चूँकि अटैच कर दिया गया, इस वजह से हम कहते हैं कि यहाँ पर इनको फ्रॉड कमिट करना पड़ेगा। अब ये मजबूरी भी है और ज़रूरी भी है। तो इस तरह की सिचुएशन के अंदर ऑडिटर ने आइडेंटिफाई कर लेना होता है कि इंसेंटिव्स अटैच थे ना, इसका मतलब है कि इनकी कोशिश होगी अपना रेवेन्यू ओवर स्टेट करने की, प्रॉफिट्स को ओवर स्टेट करने की। लेकिन अगर हम बात करें कि जी इससे अवॉइड किया कैसे किया जा सकता है, तो वो बिहेवियरल स्टडीज़ का पार्ट है कि आप इन लोगों के बिहेवियर्स को इस तरीके से अंडरस्टैंड करें और इंसेंटिव जैसी चीज़ को इनके हर असेसमेंट के साथ अटैच किया हो कि भाई ये इंसेंटिव तभी मिलेगा जब आपने with the passage of time एक एक स्टेप को फॉलो किया हो और कोई इस तरह का टारगेट ना दिया हो जो अनरियलिस्टिक हो। क्यों? डेफिनेटली फिर लोग उसको अचीव करने के लिए हरबे इस्तेमाल करते हैं। ऑल्दो कि इट कुड एक्ट पॉजिटिवली, लेकिन ज़्यादातर केसेस में नेगेटिव इम्पैक्ट आता है। हमने कहा जी अपॉर्चुनिटी है, लोगों के पास अपॉर्चुनिटी आ गई, इस वजह से हम कहते हैं कि फ्रॉड कमिट हो रहा होगा। It's an opportunity to commit fraud कि भाई एक बंदे को नज़र आया कि यहाँ फ्रॉड किया जा सकता है क्योंकि इधर तो कंट्रोल ही कोई नहीं है। जैसे मिसाल के तौर पे आपके सामने आता है कि इस तरह की सिचुएशन बन गई, एक कंट्रोल लगाया हुआ था, वो कंट्रोल हट गया या ख़त्म हो गया कि अब जी कोई भी गेट पास चेक नहीं करेगा, कोई भी ये चेक नहीं करेगा कि भाई कौन बंदा डॉक्यूमेंट लेकर जा रहा है, कौन नहीं लेकर जा रहा, कौन सामान उठा के लेकर जा रहा है, जिसका दिल करता है जी उठा के ले जाए। अभी मालिक गनीमत वाली सिचुएशन हो जाती है कि भाई जिसको नज़र आ रहा है, अपॉर्चुनिटी नज़र आई, उसने उठा कर तो ले आया। मालिक गनीमत तो हलाल है, यहाँ पर ये जिसको मालिक गनीमत समझ रहे होते हैं ये हलाल नहीं है जी। अब यहाँ पर रैशनलाइजेशन, कुछ सिचुएशंस इस तरह की बन जाती हैं जहाँ पर लोग एक्चुअली रैशनलाइज कर देते हैं। रैशनलाइज क्या कि जी ये मेरा ही तो हक था जो इनके पास पड़ा था, इन्होंने मेरा हक मारा हुआ था, ये अब मैं लेने लगा हूँ यहाँ से।
जायज़ या नाजायज़ तरीका वो नहीं देख रहे होते। उनके पास एक रैशनल बन जाता है, पर्पस डिफाइन हो जाता है कि भाई इन्होंने चूंकि मेरा नुकसान किया इस वजह से मैं इनको भी इसी तरह से अपना नुकसान पूरा करूँगा और इनको नुकसान पहुँचाऊँगा। जी एग्जाम्पल्स आ रही हैं। Following are examples of risk factors relating to misstatement arising from fraudulent financial reporting and misappropriation of assets. Incentive या प्रेशर। जी अब ये फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के अंदर यहाँ पर चंद एक पॉइंट्स आ रहे हैं कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हमारा ऑब्जेक्टिव बन गया था, या हमारा ऑब्जेक्टिव बन गया था कि एंटिटी को प्रॉफिटेबल दिखाना है, ऑल्दो कि it was threatened by economic और इंडस्ट्री और entity operating condition such as, like इसके ऊपर थ्रेट्स थे, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी नहीं आनी थी। हमारा ऑब्जेक्टिव तो था फाइनेंशियली स्टेबल करना है एंटिटी को, हमारा ऑब्जेक्टिव था प्रॉफिटेबिलिटी को इंश्योर करना। अब यहाँ पर इस चीज़ को थ्रेट आया हुआ है कि भाई ये चीज़ शायद अचीव नहीं हो पाएगी। जी हाई डिग्री ऑफ कंपटीशन और मार्केट सैचुरेशन हो गई है। आपकी प्रोडक्ट जो है पहले तो बहुत अच्छे रेट पे बिक जाती थी, अब वो कहते हैं भाई हर जगह पर ही अवेलेबल है। जैसे मिसाल के तौर पे कोविड के दिनों में याद होगा कि मास्क आए थे, मास्क जो थे आपके पास, हमने कहा जी ये मास्क जिस बंदे के पास भी इस टाइम फैक्ट्री है उन्होंने तो प्रॉफिट कमा लिया, उसको देखा देखी और भी बहुत सारे लोगों ने लगाया, तो क्या हुआ, वही मास्क जो डेढ़ सौ का मिल रहा था वो चालीस पचास पे आ गया, वही मास्क जो हंड्रेड का मिल रहा था वो दस रुपये पे आ गया। तो इस तरह की सिचुएशन बन गई। हाई डिग्री ऑफ कंपटीशन की वजह से या मार्केट सैचुरेट होने की वजह से, लाइक इससे ज़्यादा आप मार्केट के अंदर आप प्रोडक्ट्स जितनी मर्जी डाली जाएं इससे ज़्यादा मिक्स नहीं होगा, इससे ज़्यादा कंपटीशन की वजह से प्राइसेस रिड्यूस नहीं होंगी, that is market saturation. Ji margins decline होना शुरू हो गए। अब यहाँ पर मैनेजमेंट को इशू आ जाएगा कि भाई डिक्लाइनिंग मार्जिन्स है but we have to ensure कि फाइनेंशियल स्टेबिलिटी है। फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं। ये वो कंडीशन है जहाँ पर आप बीइंग एन ऑडिटर आइडेंटिफाई कर लेते हैं कि भाई अच्छा ये इस तरह की सिचुएशन है तो आपकी प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज कैसे हो रही है, क्योंकि ये तो पॉसिबल नहीं है। अब अचानक कोई कहे नहीं जी हमने तो इस साल बहुत ज़्यादा प्रॉफिट जनरेट किया, हमारी प्रोडक्ट बहुत सेल हुई, आपने कहा जी मार्केट शेयर जितना है उस हिसाब से सेल होगी ना प्रोडक्ट। एज्यूम कर लें यहाँ हम फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स की ही बात कर लेते हैं, तो पैनाडोल मिसाल के तौर पे उसका मार्केट शेयर पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़ा है, लेकिन क्या ये इससे मज़ीद इंक्रीज़ करेगा? आंसर है नहीं। क्यों? मार्केट शेयर इन्होंने पूरा कर लिया हुआ है। या हम एक स्पेसिफिक कोई भी आप ग्लाइसरीन निकाल लें, जी, अब वो जिस कंपनी के आप बाय कर रहे हैं वो नॉर्मली लाहौर में हर जगह पर मिल रही है। क्या इसके अलावा और भी कोई कंपनी बना रही है? जी बना रही है, लेकिन अब यहाँ पर जिस कंपनी ने अपना शेयर बनाया हुआ है, हो सकता है कि इसको दूसरे शहर में जाके बनाने में प्रॉब्लम हो, और दूसरे शहर में जिसने अपना मार्केट शेयर बनाया था उसको यहाँ पर आकर काम करने में प्रॉब्लम होगी। क्यों? यहाँ वाले तो एक ही ग्लाइसरीन परचेज़ करते हैं या एक ही आपके पास जो पैनाडोल है या इस तरह के पैरासीटामोल आपकी हैं डिफरेंट प्रोडक्ट्स, तो उसको जो परचेज़ यहाँ पर कर रहे हैं वो वहाँ पर नहीं करते, वहाँ पर जो परचेज़ करते हैं वो यहाँ पर नहीं करते। इस तरह की सिचुएशन है तो डेफिनेटली हम कहते हैं कि भाई यहाँ पर मार्केट सैचुरेटेड है, नए एंट्रेंट्स के लिए जगह नहीं है। ठीक है जी। High vulnerability to rapid changes such as change in technology, product obsolescence और इंटरेस्ट रेट। बहुत सारे रैपिड चेंजेस आते जा रहे हैं, इंटरेस्ट रेट चेंज हो गया, टेक्नोलॉजी चेंज हो गई। अब यहाँ पर ये फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के चांसेस हैं। मिसाल के तौर पे टेक्नोलॉजिकल चेंज की वजह से या प्रोडक्ट ऑब्सोलेसेंस की वजह से एनआरवी का इशू आएगा। हो सकता है इम्पेयरमेंट लॉस रिकग्नाइज होना ऑन the inventory और वो चार्ज नहीं हो रहा। तो अब यहाँ पर हल क्या है कि जी आपने आइडेंटिफाई करना है बीइंग एन ऑडिटर कि भाई ये फैक्टर एग्जिस्ट तो नहीं करता, अगर करता है तो it means यहाँ पे फ्रॉड के चांसेस बढ़ जाएंगे अगर वो अचानक से कहें कि जी हमारा प्रॉफिट तो इंक्रीज़ कर रहा है, जबकि एक्चुअल में उनकी प्रोडक्ट जो है वो ऑब्सोलेसेंस की तरफ जा रही है। Significant decline in customer demand and increasing business failures in either the industry or overall economy. Businesses collapse कर रहे हैं, businesses आपके failures की तरफ जा रहे हैं, और आप कहें कि जी नहीं हमारी जो प्रोडक्ट है, हमारी सेल्स जो हैं वो डबल ट्रिपल हो रही हैं दिन ब दिन। आप कहेंगे ये इंडस्ट्री तो कोलैप्स कर रही है। लाइक जैसे पाकिस्तान के अंदर इस टाइम करंटली ऑटोमोबाइल सेक्टर जो है वो उसकी सेल्स एज सच कोई बहुत ज़्यादा नहीं चल रही, और यहाँ पर कोई नया कंपेटिटर आ जाए या नई ए, कोई कंपनी आ जाती है पाकिस्तान के अंदर और आकर कहती है जी हमारी सेल तो बहुत अच्छी हो रही है, तो ऐसा नहीं हो सकता। यहाँ पर सिग्निफिकेंट डिक्लाइन अगर चल रहा है तो अचानक से कोई ये नहीं कह सकता कि नहीं भाई हमारी प्रोडक्ट तो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है। जब पूरी इंडस्ट्री पे इम्पैक्ट आता है तो हर कंपनी पे आता है। ठीक है, अगर स्पेसिफिक किसी कंपनी की बात हो ना कि जी इस कंपनी की प्रोडक्ट नहीं लेनी, ये कस्टमर्स की सेफ्टी का ख्याल नहीं रखते, हेल्थ एंड सेफ्टी से रिलेटेड इन्होंने कंट्रोल्स नहीं लगाए हुए, एयर बैग्स नहीं दिए हुए गाड़ियों के अंदर, मिसाल के तौर पे कोई इस तरह के अगर आपकी यहाँ पर हेल्थ एंड सेफ्टी रिक्वायरमेंट्स है और उसको फॉलो नहीं किया जा रहा, वो स्पेसिफिक एक कंपनी के ऊपर इशू आएगा। लेकिन अगर ओवरऑल इंडस्ट्री या इकोनॉमी पे किसी चीज़ का इम्पैक्ट है तो अगर उसके वाइस वर्सा काम हो रहा हो, इकोनॉमी आपकी डाउन जा रही है और आप कहें कि जी हमारी प्रोडक्ट की सेल तो बहुत बढ़ रही है या ये सेक्टर अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा लेकिन जी हम बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो यहाँ पर आइडेंटिफाई हो जाता है कि फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग हो रही है। Operating losses making the threat of bankruptcy, foreclosure और हॉस्टाइल टेक ओवर लिमिटेड। अच्छा जी, ऑपरेटिंग लॉसेस की जब हम बात करते हैं, एंटिटी ऑपरेटिंग लॉसेस में है और यहाँ पर जो फाइनेंसिंग है उसके अगेंस्ट जो डेट रीपेमेंट्स हैं या प्रिंसिपल और इंटरेस्ट पेमेंट्स हैं वो एज सच नहीं की जा रही और अल्टीमेटली क्या होगा, बैंक्रप्सी की तरफ चली जाएगी कंपनी और मैनेजमेंट कह रही है नहीं जी हम तो बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं, तो ये फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग हो रही होगी। नेगेटिव कैश फ्लोज हैं फ्रॉम ऑपरेशंस और inability to generate cash flow from operations ji, while reporting earnings and earnings growth. अब होता क्या है कि बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर जहां पर नेगेटिव कैश फ्लोज आ रहे हैं, देखिए आपके पास तीन सेगमेंट्स बने होते हैं, cash flow from operating activities, investing activities and financing activities. अगर एक कंपनी अपने cash flow from operating activities को यहाँ पर शो करवा रही कि it's a cash outflow from operating activities, net cash outflow from operating activities है, it means कि एंटिटी शायद अपने ऑपरेशन से कोई पैसा नहीं कमा रहे। अब ऑपरेशन से नहीं कमा रहे तो where is it financing from the operating activities, ये फाइनेंस कहाँ से कर रही? आइदर या तो वो कैश इनफ्लो करवा रही होगी इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ से। अब वो इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़ देखने में तो बड़ा अच्छा लगता है कि कैश इनफ्लो आ रहा है फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़, लेकिन अगर आप एक प्रॉपर अकाउंटेंट और ऑडिटर बन के समझें तो उसमें क्या होता है कि कैश अगर इनफ्लो हो रहा है फ्रॉम इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज़, यानी जिन जगहों पर आपने इन्वेस्ट करना था आप उधर से पैसा जनरेट कर रहे हैं, it means कि आप कोई कैपिटल एक्सपेंडिचर जो किए हुए थे उनको आप डिस्पोज ऑफ कर रहे हैं, उसको डिस्पोज करके वहाँ से पैसा जो जनरेट हो रहा है उसको ऑपरेशंस में लाई करा रहे हैं। जब ऐसी सिचुएशन बन जाए कि कैश इनफ्लोज आप इन्वेस्टिंग एक्टिविटीज से लेकर आ रहे हो, तो ये एक बहुत ज़्यादा ख़तरनाक बात हो जाती है कि ऑपरेशंस को फाइनेंस करने के लिए आप अपनी जो इन्वेस्टमेंट्स हैं उनको ख़त्म कर रहे हैं, डाइल्यूट कर रहे हैं, डिस्पोज कर रहे हैं। तो अब यहाँ पर रिकरिंग नेगेटिव कैश फ्लोज हैं और एंटिटी कह रही जी हम बहुत ज़्यादा अर्निंग्स कर रहे हैं, हमारी अर्निंग ग्रोथ भी हो रही है। फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग, ऑपरेशन से पैसा नहीं कमाया जा रहा, ये पॉसिबल ही नहीं है कि अर्निंग्स ग्रोथ दिखाएं और ऑपरेशन में पैसा ना हो। It means कि शायद इन्होंने अपने डेटर्स को एक्स्ट्राऑर्डिनरी सेल्स की रिकॉर्ड कर दी हैं।
फिक्टिशियस सेल्स भी आ गई इसमें। रैपिड ग्रोथ और unusual profitability specially compare to that of the other companies in the same industry. Unusual profitability आ गई है, कंपनी के फाइनेंशियल्स के अंदर प्रॉफिट्स 30% शो हो रहे हैं, पूरी इंडस्ट्री कह रही है 5% से ज़्यादा का प्रॉफिट नहीं है, इट मीन्स ये अनयूजुअल है। और अनयूजुअल हो तो डेफिनेटली यहाँ पर हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग का फैक्टर है। अकाउंटिंग और स्टैचुटरी रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स आई हैं। अब डेफिनेटली हम कहते हैं कि यहाँ पर इस तरह की सिचुएशन हो तो फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग इस वजह से हो जाती है क्योंकि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड की एप्लीकेशन शायद अप्रोप्रिएट नहीं हो रही। जी, इसी में मेरा ख्याल है अभी आगे चलते हैं, एक्सेसिव प्लान, ये इंसेंटिव वाला पूरा पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद हम इस अप्रोप्रिएशन ऑफ एसेट्स पे आ जाएंगे। जी, एक्सेसिव प्रेशर, ऊपर तो इंसेंटिव्स थे ना, यहाँ पर हमने कहा कि जी यहाँ पर फाइनेंशियल स्टेबिलिटी हमने इंश्योर करवानी है, यहाँ पर एक्सेसिव प्रेशर है मैनेजमेंट पे कि भाई आपने एक्सपेक्टेशंस मीट करनी है। एक्सपेक्टेशंस किन की? थर्ड पार्टीज की, लाइक लेंडर्स हो सकते हैं, इन्वेस्टर्स हो सकते हैं। प्रॉफिटेबिलिटी और trend level expectation of external third parties including expectation created by management in for example overly optimistic press releases और एनुअल रिपोर्ट मैसेजेस। कि जी इंशाल्लाह अगले साल तो हमने वैसे ही 80% प्रॉफिट दिखाने हैं सबको, पिछले साल से 80% की ग्रोथ होगी। इस साल मिसाल के तौर पे हमने 200 मिलियन जनरेट किया था टोटल प्रॉफिट, तो हमने कहा जी अगले साल तकरीबन तकरीबन हमारा 380 मिलियन होगा। अब यहाँ पर ये 90% इंक्रीज आ गए हैं, 360 मिलियन कर लें तो 380, 80% इंक्रीज आ गया, 200 प्लस 80%। तो हमने कहा जी यहाँ पर प्रॉब्लम क्या आएगी। अब मैनेजमेंट ने तो ये बात कह दी थी, अब हो सकता है कि इस बात को प्रूव करने के लिए कि बाकी हमने इतना प्रॉफिट जनरेट किया था, हो सकता है कि मैनेजमेंट फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग कर रही हो, या इन्वेस्टर्स को कहा था कि जी हम प्रॉफिट्स बहुत ज़्यादा जनरेट करने वाले हैं इस साल, मज़ीद इन्वेस्ट करो कंपनी के अंदर। तो इस तरह की सिचुएशन के अंदर प्रेशर आ जाता है मैनेजमेंट पे कि भाई अब अगले बंदे की एक्सपेक्टेशंस को आपने मीट भी करना है। Need to obtain additional debt, मज़ीद लोन चाहिए, आपने कहा जी प्रॉफिट दिखाओ, लॉस दिखाया तो हो सकता है फाइनेंसिंग ना मिले। हालांकि फाइनेंसिंग उसी शख्स को चाहिए होती है जो ज़रूरत में होता है, इस टाइम पे हालात तंग हैं, उसी को फाइनेंसिंग चाहिए होती है। लेकिन वाइस वर्सा लोग एक्चुअली प्रॉफिट इस वजह से शो करते हैं कि भाई बैंक सिर्फ तभी लेंड करेगा मनी जब एक्चुअल में उसको नज़र आएगा कि ये पैसे वापस कर सकते हैं, और पैसे वापस वही कर सकते हैं जिसके पास पड़े हों। तो to stay competitive and including financing of major research and development और कैपिटल एक्सपेंडिचर।
जी एक्सचेंज लिस्टिंग रिक्वायरमेंट्स के लिए आपने कहा जी कि हमें शो करवाना है कि भाई हम प्रॉफिट्स में हैं, हम स्टॉक एक्सचेंज में लिस्ट हो सकते हैं, लोग हमारे अंदर इन्वेस्ट करें। Marginal ability to meet exchange listing requirements और डेट रीपेमेंट और other debt covenant requirement. Current ratio maintain करनी है जी, डेट कोवेनेंट है। अब उन्होंने कहा जी करंट रेशो नहीं हम हिला सकते, इस वजह से हमें ऐसे ही प्रेजेंट करना पड़ेगा। अब हो सकता है ट्रेड रिसीवेबल्स ओवर स्टेट किए हो या ट्रेड पेबल्स जो है उसको अंडर स्टेट किया हो। Perceived or real adverse effect of reporting poor financial result on significant pending transactions such as business combination or contract awards. जी अगर आपने रिपोर्ट किए poor financial results, perceived or real adverse effect of reporting poor financial results, पहला पॉइंट समझें कि जी आपकी एक सब्सिडरी है, उसने प्रॉफिट्स की बजाय लॉस किया है। अब अगर आप उसको अपने साथ मिलाते हैं, उसके प्रॉफिट्स को अपने प्रॉफिट के साथ मैच करवाते हैं या उसके साथ कंसोलिडेट करते हैं, अल्टीमेटली आपके जो प्रॉफिट्स है वो भी रिड्यूस हो जाएंगे। क्योंकि देखें ना, किसी और का लॉस है, आप उसके साथ अपना प्रॉफिट एडजस्ट कर रहे हैं, तो यहाँ पर तो नेट प्रॉफिट मज़ीद कम हो जाएगा। आपने कहा जी अगर मैं ये इस तरह से रिपोर्ट करता हूँ तो अब यहाँ पर हो सकता है कि हमारा अपना यहाँ पर शो होना शुरू हो जाए कि भाई ये तो कंपनी जो है वो, या ये पूरा ग्रुप जो है इसके पास तो पैसे ही नहीं है, या ये तो प्रॉफिट में ही नहीं है। तो इस वजह से यहाँ पर इनके ऊपर थोड़ा प्रेशर आ गया कि भाई अब क्या रिपोर्ट करें, तो फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग की तरफ चले गए। जी आपके पास कुछ इंफॉर्मेशन इस तरह की आ गई कि भाई ये जो एंटिटी है जिसका आप ऑडिट कर रहे हैं, इसमें जो मेन मैनेजमेंट है या की मैनेजमेंट पर्सनल है, इनकी पर्सनल जो फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है या पर्सनल फाइनेंस फाइनेंशियल सिचुएशन है वो अफेक्ट होगी काफ़ी ज़्यादा। क्यों? इनके साथ तो इंसेंटिव भी अटैच था, यानी अब इन केस अगर एंटिटी अच्छा परफॉर्म नहीं करती तो इनको भी बोनसेस नहीं भी मिलने। तो इस तरह की सिचुएशन के अंदर डेफिनेटली आप कहते हैं कि यहाँ फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग हो रही होगी। Significant financial interest in the entity, financial interest बहुत ज़्यादा है। Significant portion of their compensation such as bonus, stock option and earn out arrangement being contingent upon achieving aggressive targets. Personal guarantees of debts of the entity, आपने पर्सनल गारंटी दी हुई है कि भाई अगर कंपनी दिवालिया होगी ना तो डायरेक्टर पे कर देगा, ये पर्सनल गारंटी के ज़ुमरे में आ जाता है।
कि डायरेक्टर पे कर देगा। अब यहाँ इस तरह की सिचुएशन हो तो डेफिनेटली फाइनेंशियल इंटरेस्ट उसका अपना भी आ गया। और एक्सेसिव में प्रेशर है मैनेजमेंट के ऊपर और operating personnel to meet financial target establish by those charged with governance including sales और प्रॉफिटेबिलिटी इंसेंटिव गोल्स। एग्जाम में ये क्वेश्चन कैसे आएगा? एग्जाम में आपके सामने इस तरह की एक अदद सिचुएशन आ रही होगी, आपने बताना है कि जी इस तरह की सिचुएशन की वजह से फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के चांसेस हैं। इस तरह की एक सिचुएशन लिखी हुई आ गई आपके पास, यानी एक पैराग्राफ लिखा होगा उसके अंदर ये दो चार बातें लिखी होंगी, आपने बताना ये मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ एसेट है as a result of incentive और प्रेशर अटैच टू इट, और मैनेजमेंट में may be able to conduct fraud या फ्रॉड रिस्क फैक्टर्स जो हैं यहाँ राइज हो गए, ऑडिटर नीड टू इस्टेब्लिश या develop a proper audit plan to ensure these fraud risk factors are properly accounted for. Ji misappropriation of assets, personal financial obligations थी, आपने कहा जी यहाँ से हम कंपनी को डायरेक्टली लोन मिलता है एक आठ परसेंट पे, इंडिविजुअल लोन लेने जाता है उसको मिलता है पंद्रह परसेंट पे। आपने कहा जी ऐसा करते हैं हम अपनी फाइनेंसिंग भी इधर से ही करवा लेते हैं, कंपनी से ही लोन ले लेते हैं, यानी कंपनी के थ्रू बैंक से लोन ले लिया जाए, कंपनी वाला रेट लग जाएगा। अब ये चीज़ हालांकि कंपनी के लिए फैसिलिटी थी, आपके लिए तो नहीं थी कि पर्सनली आप इसको यूटिलाइज करें, but you have used it. Adverse relationship between the entity and employees with access to cash or other assets susceptible to theft may be created due to. Chances हैं कि यहाँ से कैश चोरी हो जाता हो, या एडवर्स रिलेशन चल रहा है between employee and the entity, और यहाँ पर एम्प्लॉयज़ को निकाला गया, उन्होंने कहा जी कोई मसला नहीं, यहाँ से इनका कैश उठा के ले जाते हैं। Recent or anticipated changes to employees compensation and benefit plan, नए प्लान्स जो आए कि भाई एम्प्लॉयज़ को अब ऐसे कंपनसेट किया जाएगा, लोगों को पसंद ही नहीं आ रहा, वो कहते हैं भाई हम हमें तो आपने कहा था कि ट्वेंटी परसेंट इंक्रीमेंट्स लगेंगे, इस बार आप पाँच परसेंट इंक्रीमेंट लगा रहे हैं, महंगाई तो बाहर फोर्टी परसेंट चल रही है, हम तो इतना चेंज नहीं अडॉप्ट करेंगे या इतना इंक्रीज जो है हमारे लिए एक्सेप्टेबल नहीं है। उन्होंने कहा नहीं भाई लेना है तो यही मिलेगा, उन्होंने कहा ठीक है जी दें। फिर उसके बाद मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ एसेट स्टार्ट कर ली गई। प्रमोशन, कंपनसेशन और other reward inconsistent with the expectation, बात ऑलमोस्ट वही है कि भाई रिसेंट और anticipated changes to employee compensation जो थी वो लोगों की एक्सपेक्टेशन के मुताबिक नहीं आई, तो मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ एसेट्स के चांसेस हैं। Opportunity to commit fraud.
यहाँ पर आइडेंटिफाई किया गया कि जी सिग्निफिकेंट ट्रांजैक्शंस की जा रही बिटवीन रिलेटेड पार्टीज़ और वो आर्म्स लेंथ पे नहीं है या not in the ordinary course of business है। तो अब जिस एंटिटी के साथ ट्रांजैक्शन हो रही है उसका ऑडिट भी कोई नहीं करता, क्यों? उसके ऊपर हो सकता है वो स्मॉल कंपनी और रिक्वायरमेंट ही ना हो कि भाई ऑडिट करवाना है, या वो सोल प्रोपाइटर बिजनेस है या पार्टनरशिप बिजनेस है जिसकी ऑडिट की रिक्वायरमेंट एज सच नहीं है। अब यहाँ पर क्या होगा कि वो डेफिनेटली फ्रॉड कंडक्ट हो रहा होगा और इसकी वजह से प्रॉब्लम हो जाएगी। Asset liabilities, revenue expenses based on significant estimate that involve subjective judgments or uncertainties that are difficult to corroborate. Significant, unusual और highly complex transactions हैं। Points almost वही चल रहे हैं कि यहाँ पर estimate बहुत ज़्यादा है, estimates के केस में commit, opportunity to commit fraud जो है वो ज़्यादा आसान हो जाती है। Significant, unusual और highly complex transactions हैं और ईयर एंड के बाद है बिल्कुल। इसके अंदर ज़्यादातर चांसेस होते हैं कि सब्जेक्ट सब्सटेंस ओवर फॉर्म का कॉन्सेप्ट शायद अप्लाई ना हो रहा हो, कि इन चीज़ों को लीगली तो आपने इंडोर्स कर दिया कि भाई ऐसे हैं, इन एक्चुअल शायद ये चीज़ टोटली डिफरेंट हो। इसकी सब्सटेंस ओवर फॉर्म ये है कि एक्चुअली ये आपने सेल जो की है ये एक्चुअली की ही सिर्फ ऑन रिटर्न बेसिस है, it means ये स्टॉक ही आपका था। आपने कहा जी सेल ऑन रिटर्न बेसिस है कि आप पंद्रह दिन के अंदर अंदर चाहें तो हमें रिटर्न कर दें। इसका मतलब क्या हुआ, जिस पार्टी को आपने सामान रखवाया वो एक्चुअली सामान तो आपका ही है, आपने तो सिर्फ रखवाया कि भाई बिकेगा तो बेच देना, अदरवाइज वापस दे देना पंद्रह दिन बाद। यहाँ सेल रिकॉर्ड कर ली गई, अगले साल में जाके सेल रिटर्न बुक कर रहे होंगे पंद्रह दिन के बाद, महीने के बाद, तो ये अप्रोप्रिएट नहीं है। यहाँ पर फ्रॉडुलेंट फाइनेंशियल रिपोर्टिंग के चांसेस बढ़ जाते हैं। Monitoring of management is not effective due to domination of management by single person or small group without compensating controls. Oversight by those charged with governance over the financial reporting process and internal control is not effective. Ji management का मॉनिटरिंग स्ट्रक्चर ही बहुत वीक है और एक ही बंदा जो है वो पूरे ग्रुप को चला रहा है, कंट्रोल्स को भी नहीं देखता। दूसरे नंबर पे those charged with governance जो ओवरसाइट करते हैं वो ओवरसाइट ही अप्रोप्रिएट नहीं है, इफेक्टिव ही नहीं है। Internal control components are deficient as a result of the following. जी थोड़ा सा लेंथी है बट इसको हम ये करेंगे कि फिर दो लेक्चर्स में कर लेंगे, कोई इशू नहीं है। Inadequate monitoring of control including automated controls and control over interim financial reporting.
जी इंटरनल कंट्रोल कंपोनेंट जो है वो डेफिशिएंट है, बहुत एफिशिएंट नहीं है। जी, और इनएडिक्वेट मॉनिटरिंग चल रही है। High turnover rates of employment like employee आता है दो महीने बाद छोड़ के चला जाता है, फिर नया रखते हैं वो भी दो ढाई महीने बाद छोड़ के चला जाता है। एम्प्लॉय टर्नओवर बहुत ज़्यादा है। अब ऐसी सिचुएशन के अंदर आपका जो अकाउंटिंग सिस्टम है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सिस्टम है, इंटरनल ऑडिट फंक्शन है, वो इफेक्टिव ही नहीं रहेगा। क्यों? यहाँ पर तो किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में जाएं दो ढाई माह तो आपको वहाँ का स्ट्रक्चर, वहाँ का कल्चर, ये सब चीज़ों को समझने में लग जाता है। Accounting and information system that are not effective, including situation involving significant deficiencies in internal control. जी, फिर इसके बाद है हमारे पास मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ एसेट। जी, कैश पे बहुत ज़्यादा आपका कंट्रोल है, या यहाँ पर इंडिविजुअल्स जो हैं, एम्प्लॉयज़ जो हैं, वो कैश को हैंडल कर रहे हैं। Inventory items that are very small in size and high in value और are in high demand. Easily convertible assets, diamonds, bearer bonds और कंप्यूटर चिप्स। जी, आपके पास एम्प्लॉयज़ के पास यहाँ पर कन्वर्टिबल एसेट पड़े हुए हैं, यानी कंपनी ने परचेज किए थे कन्वर्टिबल एसेट्स। नाउ यहाँ पर उनका अपॉर्चुनिटी जैसे क्रिएट होगी मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ एसेट हो जाएगी। लाइक like ऐसे ही है जैसे क्लासरूम के अंदर मिसाल के तौर पे यहाँ हम लाकर डायमंड्स रखते हैं और कहें कि तीन चार घंटे के बाद आकर दोबारा देख लेंगे कि यहाँ पड़े हुए हैं कि नहीं, गायब हो गए, कहीं कैमरा भी इंस्टॉल्ड नहीं है, पता ही नहीं चलेगा कहाँ गए। ठीक है जी। Fixed asset which are small in size, marketable और लैकिंग ऑब्जर्वेबल आइडेंटिफिकेशन ऑफ ओनरशिप। ऐसे एसेट्स जिनका साइज भी छोटा है, इजीली मार्केट में सेल भी किए जा सकते हैं और ऑब्जर्वेबल आइडेंटिफिकेशन भी नहीं हो सकती इसकी। लाइक like कोई बंदा देख के नहीं कह सकता कि भाई ये मेरी ही है चीज़। ये ऐसे ही है जैसे मिसाल के तौर पे अगर गाड़ियों के साथ इंजन और चेसी नंबर ना लिखा हो, चेसी नंबर और इंजन नंबर वगैरह ना लिखा हो, तो गाड़ियां तो सारी आइडेंटिकल हैं, उसकी नंबर प्लेट भी आप निकाल दें। अप्लाइड फॉर गाड़ी को इसी वजह से तो कहा जाता है कि भाई अप्लाइड फॉर रजिस्ट्रेशन जो है या ब्रांड न्यू जो गाड़ियां आती हैं जिनका भी नंबर नहीं लगा, they are more prone to misappropriation. उनके चांसेस इस चीज़ के बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं अगर आपने अप्लाई भी नहीं करवाई हुई रजिस्ट्रेशन इसकी। तो अब क्या होगा, जिसके हाथ में उसी की है, ऑल दो कि उसके ऊपर कंट्रोल थोड़ा बहुत आ जाता है, अल्टीमेटली उसका चेजी नंबर और इंजन नंबर अगर लगा हुआ है तो, अगर वो भी ना लगा हो तो डेफिनेटली फिर जिसके पास है ये उसी की है। Inadequate controls over asset such as Inadequate segregation of duties and independent checks लगाए ही नहीं हुए। Inadequate oversight of senior management expenditure such as travel and other reimbursements, यानी यहाँ पर कंट्रोल लगा ही नहीं हुआ। सीनियर मैनेजमेंट कहती है कि जी मैंने कल ही टर्की जाना है, तो वो कहते हैं ठीक है जी आपका वीज़ा लग जाएगा, आज ही लगवा दिया, वो चले भी गए। कोई बंदा इस चीज़ को कंट्रोल ही नहीं करता कि भाई ट्रैवल बिजनेस पर्पज़ के लिए कर रहा है, पर्सनल रीज़न के लिए कर रहा है। Inadequate management oversight of employees responsible for assets, inadequate job applicant screening of employees with access to assets, inadequate record keeping with respect to assets, inadequate system of authorization and approval of transaction, inadequate physical safeguard over cash, investment, inventory or fixed asset, lack of complete and timely reconciliation of assets, lack of timely and appropriate documentation of transactions. Like यहाँ पर आप बार बार देखें तो वो कहते हैं इनएडिक्वेट, आपने यहाँ पर जॉब स्क्रीनिंग का प्रोसेस भी इनएडिक्वेट रखा हुआ है, रिकॉर्ड कीपिंग का जो मैकेनिज्म है वो बहुत ज़्यादा अजीब सा रखा हुआ है, लाइक रिकॉर्ड मेंटेन ही नहीं करते, जिस बंदे ने जो खर्चा किया उसके पास है बिल, कपड़ों में धुल भी गया और उसने पर्ची जो है वो वैसी फेंक दी या इस तरह की सिचुएशन बन गई, इसको रिकॉर्ड को मेंटेन ही नहीं कर रहे। तो यहाँ पर सिस्टम ऑथराइजेशन का है ही नहीं है, अप्रूवल ऑफ ट्रांजैक्शन का, फिक्स एसेट्स के ऊपर इन्वेस्टमेंट या इन्वेंट्री और कैश के ऊपर कोई सेफ गार्ड ही नहीं है, कोई सीसीटीवी कैमरा नहीं लगा हुआ, इन्वेंट्री के बाहर यहाँ जो जिस गोडाउन में रखी जा रही जिस वेयर हाउस में, उसके बाहर कोई गेट वगैरह भी नहीं लगा हुआ और गार्ड भी कोई नहीं है, टाइमली रिकन्सिलेशन नहीं होती। अब अकाउंटिंग एक इस तरह की चीज़ है कि अगर मिसाल के तौर पे आप एंट्री कर रहे हैं हफ्ते बाद, तो बीच में दो चार ट्रांजैक्शंस ऐसी होंगी जो आपको भूली होंगी। ये वो ट्रांजैक्शन थी जो आपकी पर्सनल थी और आपने अपने हाथों से खर्च किए। यहीं पर अगर आप ऑर्गेनाइजेशन में देखें तो डेली की तकरीबन कोई 40-50 ट्रांजैक्शंस हो रही हैं और आप कह रहे हैं कि सारी की सारी मैं ज़ुबानी याद रख लूँ, तो ये पॉसिबल नहीं है। टाइमली अगर उसको रिकनसाइल नहीं किया जा रहा है या कंप्लीट नहीं किया जा रहा, तो ऐसी सिचुएशन के अंदर आगे चल के आपको रिकन्सिलेशन करते हुए बहुत मसला होगा। अप्रोप्रिएट डॉक्यूमेंटेशन को टाइमली नहीं किया जा रहा, lack of mandatory vacations for employees performing key control function. अच्छा चलें इस पॉइंट पे आते हैं, lack of timely and appropriate documentation of transaction. ये जो पॉइंट अभी मैं बता रहा था कि टाइमली आपने डॉक्यूमेंट ही नहीं किया और अप्रोप्रिएटली डॉक्यूमेंट नहीं किया। आपने कहा जी बस मैंने लिख लिया था, मुझे याद है, बिल कहाँ है, नहीं जी वो पता नहीं कहाँ है। अब ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। <clears throat> देखें, ऐसे लोग जो की मैनेजमेंट टास्क परफॉर्म कर रहे हैं, की कंट्रोल फ़ंक्शन से परफॉर्म कर रहे हैं, लाइक कैश को मैनेज कर रहे हैं, बैंक्स को मैनेज कर रहे हैं, डेटर्स को मैनेज कर रहे हैं, ये वो लोग हैं एक्चुअली जो फाइनेंस के अंदर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल्स हैं। अब होता क्या है कि अगर तो यही बंदा अपना टास्क परफॉर्म कर रहा है और साल में कोई छुट्टी भी नहीं लेता, तो ये एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक चीज़ बन जाती है। ऑर्गेनाइजेशन को चाहिए, कंपनी को चाहिए इनको पंद्रह बीस दिन की छुट्टियां दे, जानबूझ के दे छुट्टियां कि भाई जाएं छुट्टियां करें, अब पंद्रह दिन आपकी छुट्टी है। अब रीज़न उसकी क्या है, इनकी जगह कोई और बंदा आकर वही सारे काम परफॉर्म कर रहा हो जो ये कर रहे थे, आइडेंटिफाई हो जाएगा कि भाई ये बंदा कैश और बैंक वगैरह को मैनेज कर कैसे रहा था। पंद्रह बीस दिन के अंदर आपको पता चल जाएगा ना, कैश आता है और उसको डिपॉजिट कराने की बात ही कोई नहीं करता। आपने कहा जी डिपॉजिट क्यों नहीं करवाते? सर हमारे तक तो कभी कैश आया ही नहीं है। आप कहें जी मैं दूसरे दिन ही बैठा हूँ यहाँ पे और कैश मेरे हाथ में है, अब वो कैश कहाँ जाता है? अच्छा चलो ये बताओ, ये जो कैश जिस पार्टी ने दी है इसके साथ कभी लेजर रिकनसाइल किया? नहीं सर, ज़रूरत ही कभी नहीं पड़ी। तो अब यहाँ पर ऑडिटर अपने जहन में फ़ौरन ले आएगा यहाँ पर कि भाई यहाँ मिस अप्रोप्रिएशन ऑफ कैश हो सकती है। रीज़न क्या है सिर्फ कि जी यहाँ पर कैश जब रिसीव होता है, एक ही बंदा है जिसने साइन करके तो डेटर को दे दिए वापस के भाई मिल गए हैं, यानी जिस पार्टी से कस्टमर से पैसे रिसीव करने तो उसको तो दे दिए। प्रॉब्लम कहाँ आ रही है कि जी पैसे उसको भिजवा दिए हैं, बट हो सकता है कि ये आगे कंपनी के पास डिपॉजिट ना हो रहे हो। ये सीएफओ जो फाइनेंस मैनेजर जो है इसने अपने बैंक अकाउंट में जमा करा दी है और कंपनी के पास कोई रिकॉर्ड ही नहीं है इस चीज़ को रिकनसाइल करने का कि कस्टमर से पैसे कितने लेने थे। तो इनकी छुट्टियां बहुत ज़रूरी होती हैं। Inadequate management understanding of information technology which enables IT employees to perpetrate or misappropriation. Management कहती है जी आज भी हमें आईटी की समझ नहीं आती तो ये आपका डिपार्टमेंट आप ही देखें। जब इस तरह की बात कर देते हैं ना तो ये अपॉर्चुनिटी क्रिएट कर देता है एक फॉर आईटी एम्प्लॉयज़ कि भाई ठीक है अब इनको तो पता नहीं चलेगा, हम पीछे अकाउंटिंग रिकॉर्ड में जाकर कोई इस तरह की चीज़ें डाल देते हैं कि भाई ये आईटी वाले के वो फ़लाँ वेंडर था उसको पेमेंट करनी थी इतनी। अब हफ्ते दो हफ्ते बाद मैनेजमेंट ने कहा जी लाइन पेमेंट्स कौन कौन सी पेंडिंग है, उनको बताया जी आईटी की ये चीज़ें आई थी तो इसकी पेमेंट है, इन एक्चुअल नहीं आई, लेकिन उसने कहा जी आईटी की ये पेमेंट्स आई हुई हैं, ये एंट्री हुई हुई है। तो उसने आईटी वाले को बंदे को बुलाया कि भाई ये चीज़ें क्यों मंगवाई आपने? कहा कि सर ये आपने ही कहा था या ये फ़लाँ डायरेक्टर ने कहा था कि चीज़ें मंगवा लो, तो मैंने मंगवा ली, ये अप्रूव भी हुई है, सब कुछ हुआ हुआ है, सिस्टम पे चाहे आप देख सकते हैं सब बंदों ने अप्रूव किया हुआ है।
अब चूंकि हम ह्यूमन हैं, हम क्या करते हैं यहाँ पर फिर आइडेंटिफाई करते हैं, अच्छा पता नहीं मैंने किस टाइम साइन किया, हो सकता है किया हो, ठीक है साइन कर दी मज़ीद ऊपर, उस पर बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं गए। और ऐसे बिल होते भी बहुत ज़्यादा बड़ी अमाउंट के नहीं है, दस पंद्रह हज़ार के, जो आपको पता डायरेक्टर एक बार पूछेगा, आप वर्बली बता दो कि वो चुप हो जाएगा। दस बीस लाख की पेमेंट हो ना तो वो कहते हैं यार बिल लेकर आओ, मैं देखूँ ये किस चीज़ की पेमेंट है। तो हर बंदा इस हिसाब से फ्रॉड करता है कि दूसरे बंदे को महसूस भी ना हो कि फ्रॉड हो रहा है। Inadequate access control over automated records including control over and review of computer systems and event log. ये एटीट्यूड्स वाला एक जो पॉइंट रह गया हमारा, और इसके आगे चंद एक एग्जांपल्स हैं, ये हम नेक्स्ट लेक्चर में कर रहे होंगे। इसके बाद बेटा ये चैप्टर जो हमारा ये चैप्टर है चैप्टर नंबर थ्री, इसमें सिर्फ एक ये पार्ट रह जाएगा। ये हम तब करेंगे जब हमारा सारा सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा। उसकी रीज़न ये है, नॉट फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन में जो सारी बातें कर रहा है वो हमारे पूरे ऑडिट को कवर कर रहा है। लाइक प्लानिंग भी आ गई इसमें, रिस्क असेसमेंट भी, ये आगे वाले एरियाज जो आपने अभी पढ़े नहीं हैं, जब पढ़ेंगे तभी इसको समझ पाएंगे। इस वजह से अभी हम ये नहीं कर रहे। तो कल इंशाल्लाह इससे आगे चलेंगे हम, ठीक है जी। और सेकेंडली इसके क्वेश्चंस जो हैं वो भी हम कोशिश करेंगे कि कल एक दो परफॉर्म लाजमी कर लें। क्लास यहीं पे क्लोज कर रहे हैं हम जी। अल्लाह हाफिज़।